नमस्कार मित्रों, मैं गुरुदेव ऑब्जर्वेटरी से Divyadarshan Purohit बोल रहा हूँ। आप सबको आश्चर्य होगा कि पूरे विश्व में स्पेस डेब्रिस 2022 की सर्वप्रथम बार केवल भारत में गिरी है और 2 अप्रैल 2022 को गिरी थी, वो सबसे ज़्यादा गुजरात वालों ने देखी और चंद्रपुर महाराष्ट्र में जाके गिरी। उसके बाद में अभी 13 मई से वो सिलसिला शुरू हुआ जो 17 मई तक चला और गुजरात के ही चारों तीन से चार डिस्ट्रिक्ट में जा कर के गिरी और सबको आश्चर्य भी हुआ। ये जो स्पेस डेब्रिस नामक जो बड़े बहुत बड़े बड़े बॉल थे, स्फीयर थे, वो गिरे, उससे लोगों को आश्चर्य हुआ, ये क्या है, क्यों गिरे, कहाँ से गिरे, इसके बारे में बहुत मत मतांतर थे। हमने गुरुदेव वेधशाला से जुड़े और हमारे बहुत सालों से जो वैज्ञानिक मित्र हैं, जैसे नासा के पूर्व वैज्ञानिक जो स्पेस डेब्रिस के एक्सपर्ट हैं, पाव, पाउल मौले करके हैं, दूसरे हैं ब्रैड यंग, तीसरे हैं जॉन मैकनाथन और चौथे चार्ल फिलिप्स। ये चारों एक्सपर्ट है स्पेस डेब्रिस में। उन, उनमें से पाल मेले, ब्रैड यंग और ख़ास करके जोनाथन ने हमको बहुत सारी हिंट्स दी। हमने उनको ये सब चित्र वगैरह भेजे। उन सबने जो हमको बताया और हमारा जो मंतव्य था उन सबको मिला करके एक चित्र हम लोगों ने तैयार किया है। हम सबका मतलब पूरे वैज्ञानिक टीम का ये मंतव्य है कि जो सांग जेंग करके यानी कि लॉन्ग यूनिट का एक चाइनीज़ रॉकेट था जो सितंबर 2021 में सैटेलाइट को लॉन्च करने गया था आसमान में, उसका जो थर्ड स्टेज होता है वो थर्ड स्टेज घूम रहा था आसमान में डेब्रिस के रूप में। और वो 12 मई को हमने एरोस्पेस को भी देखा है, 12 मई को शाम को साढ़े तीन बजे वो री एंटर हुआ आसमान में और अरेबियन समंदर के ऊपर री एंटर हुआ और वहाँ पर उसका ब्लास्ट हुआ। उसमें से सब स्फीयर्स निकले जो आप गोले देख रहे हैं, वो एक्चुअली हाइड्राजाइन ब्लेडर है। उसमें हाइड्रोजन यानी एन टू एच फोर भरा जाता है, कभी-कभी हीलियम और नाइट्रोजन भी भरे जाते हैं। और ये प्रवाही भरे हुए यानी कि फ्यूल भरे हुए गोले थे, वो सवा से डेढ़ फुट के गोले थे और छः से दस के जी के गोले थे। वो गिरे गिरे मतलब हुआ क्या, उनका और हम सबका ये मंतव्य फाइनल ऐसा आया है कि लोगों को तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह को मिले, मगर वास्तव में वो बारह मई को डिसइंटीग्रेट हो गए थे और धीरे-धीरे नीचे आने लगे थे। उनकी जो वेलोसिटी थी, रेडियल वेलोसिटी और लीनियर वेलोसिटी, वो बहुत कम हो गई। उसके चलते वो स्लोली गिरते हुए आए, तो उस पर बर्न मार्क जैसा हुआ नहीं, वो इतने हीट भी उन्होंने नहीं पकड़ी। और जहाँ गिरे वहाँ क्योंकि सोइल सॉफ्ट थी तो बहुत बड़ा खड्डा, हार्ड थी तो बहुत बड़ा खड्डा नहीं गिरा और ग्रास वगैरह कोई कुछ जला नहीं। वो जब गिरे तो वो अलग-अलग जगहों पर गिरे, मगर वो उसी का जो पाथ है वो पाथ वही है जैसा कि हम लोगों ने प्रिडिक्ट किया था, ये साइंटिस्ट ने प्रिडिक्ट किया था, उसी प्रकार का वो पाथ है। और सुरेंद्रनगर साइला, सोजित्रा कासोर, आनंद के पास में उमरेठ वगैरह, सावली का पोइचा, वो सब सेंटर पर जाकर के गिरे। लोगों को चूंकि मिले तेरह से सत्रह तक, मगर वास्तव में ऐसा नहीं है, वो गोले गिरे बारह बारह की रात्रि तक गिरे ही गए। साढ़े बारह, साढ़े पाँच बजे वो गिरना शुरू है, साढ़े तीन बजे के बाद में आना शुरू हो गए। तो एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक वहाँ पर जा कर के गिरे और गिर कर के वो वहीं पर रह गए फील्ड में, खेतों में।
मगर लोगों को फिर मालूम पड़ा कि यार ये तो कुछ चीज़ है आई हुई है। तो ये चंग जेंग करके जो चाइना का रॉकेट था, वो रॉकेट के जो पार्ट्स थे थर्ड स्टेज के, वो गिरे हैं। और ये री एंट्री प्रिडिक्टेड थी, मगर उसका इतना कौन बदल जाएगा, अरेबियन सी से वो गुजरात पर आ जाएगा, ऐसा प्रिडिक्शन नहीं हुआ था। और एक आश्चर्यजनक बात ये भी है कि आज अठारह को एक सुबह में भी गिरने वाला था और आज शाम रात्रि तक गिरने की संभावना है। और एक दूसरी प्रोडक्ट की रॉकेट के थर्ड स्टेज की जो न्यूजीलैंड का है, संभावना हम व्यक्त करते हैं कि शायद वो गुजरात में नहीं गिरेगी। मगर ये जो चीज़ स्पेस से आने, आने वाली चीज़ है वो अभी और ज़्यादा बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि अभी लोगों की सुख की भूख बढ़ गई है और सभी कंपनीज सैटेलाइट को लॉन्च करने की एक वॉर में आ, आगे खड़ी हो गई है, दौड़ में आगे शामिल हो गई है। उसके चलते पाँच साल के भीतर करीबन पचास हज़ार से ज़्यादा और दस साल के भीतर एक लाख से ज़्यादा सैटेलाइट आसमान में हो जाएंगे। और चूंकि अब सौर्य सक्रियता बढ़ रही है, हम कल फोटोग्राफ आपको भेजेंगे सबको। सूर्य पर आज आठ कलंक चल रहे हैं, हो सकता है कल दस हो जाएंगे। ये अब तक के सबसे बड़े, सबसे ज़्यादा, सबसे घनिष्ठ सूर्य कलंक है। ये सूर्य साइकिल में इतने सूर्य कलंक आए देखे नहीं, इतने सूर्य कलंक आ चुके हैं। उसमें जब कोरोनल मास इजेक्शन और फ्लेयर्स निकलती है तो वो वातावरण को ऊपर को ऊपरी हिस्से को गर्म कर देती है, एटमॉस्फेयर की डेंसिटी बढ़ जाती है। और जब हवा पतली हो जाती है तो ऊपर वाला भूभाग, ऊपर वाले जो रॉकेट के थर्ड स्टेज की पार्ट्स होते हैं वो उस खींचते हुए ग्रेविटी से चले आते हैं और ज़्यादा उसकी ग्रेविटी ड्रैग होने की, उसकी डेब्रिस ड्रैग होने की संभावना बढ़ जाती है। तो अभी ये संभावनाएं बढ़ेगी। तो हम आपको जितने भी दर्शक हैं सबको एक ख़ास बात बताना चाहेंगे एज ए वैज्ञानिक, as a civilian of India, कि हमें खास करके चौकन्ना रहना है, क्योंकि भारत में पॉपुलेशन ज़्यादा है और विदेशों में कम है। तो वहाँ पर हताहत की संभावना अब तक एक ही एक एक ही लड़की पर गिरा है और तुलसा अमेरिका में रहती है, मगर अब बढ़ने की गिरने की संभावना बढ़ जाएगी। और चूँकि चाइना जैसे देश है वो बदमाश है, वो उसके ऊपर कुछ मार्किंग नहीं रखते, नहीं तो उसकी जिम्मेदारी बनती है, जो भी कुछ हताहत होता है तो उस देश की जिम्मेदारी बन जाती है उसका मुआवजा देने की। मगर ये लोग ऐसा करते ही नहीं ऐसे कि हमारा है, हम हमने गिरा है। तो ये तो जो गिरेगा तो उससे हमें क्या करना है, अगर कहीं सोनिक बूम आती है, हूँ करके आती है या कोई एक्सप्लोजन की आवाज़ आती है तो एकदम चौकन्ना होकर पहली बात तो आसमान में देखना है, कुछ तो गिर तो नहीं रहा है, तो वहीं से हट जाना है। एक बात, एनिमल्स वगैरह को हटा देना है। दूसरी बात, अगर कहीं गिरती है तो चूंकि हाइड्रोजन ब्लेडर होते हैं, उसके अलावा बैटरीज होती है, वो एक्सप्लोड होने की संभावना होती है, उसमें से जो गैसेस होते हैं वो लीक होने की संभावना भी बनी रहती है। सॉइल में, वाटर में कॉन्टामिनेंट्स होता हो सकता है और एनिमल्स को और हम लोगों को, जी, जी ह्यूमन बींग्स को बहुत तकलीफ हो सकती है। तो उसको स्पर्श ना करें, दूर से देख ले, फोटोग्राफ निकाले दूर से ही निकाले और तुरंत ही उस कॉर्डन एरिया को कॉर्डन करते हुए लोकल अथॉरिटी को जान करें। ना पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। वो कोई एटॉमिक हथियार नहीं है, मगर वो बन सकता है अगर उसको हम टच करेंगे तो। तो हमें लोकल अथॉरिटी को जान करनी है और लोकल अथॉरिटी को चाहिए कि वो एफ एस एल है, इसरो की मदद लें। और हम प्रधानमंत्री जी को भी एक आ, आ, देने जा रहे हैं विज्ञापन ज्ञापन कि एक म्यूजियम बनाना चाहिए। इस प्रकार की जो स्पेस डेब्रिस अभी आगे और भी मिलेगी तो वहीं उसको स्टोर कर देना चाहिए और इसके ऊपर एक पब्लिक अवेयरनेस फैलानी बहुत आवश्यकता है। इसलिए हमने इंटरव्यू दिया है कि ताकि मीडिया को और लोगों को मालूम पड़े कि ये दो बात, कि एक तो ये साइंस जेंग से आया हुआ था, स्पेस डेब्रिस चाइना का था, और दूसरी बात कि हमें क्या अवेयरनेस फैलानी, हमें क्या तकेदारी रखनी है, हम कौन से कौन से प्रिकॉशन रखने हैं ताकि आने वाले समय में इससे और कोई हताहत ना हो। तो इससे डरे नहीं, ना डराएं ना घबराएं, मगर इसके ऊपर प्रिकॉशन रखें। आइए प्रार्थना करें पेंडेमिक की, वॉर की, क्लाइमेट चेंज की समाप्ति की और साथ साथ में स्पेस डेब्रिस की समाप्ति की भी। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, everyone be happy and everyone be healthy. This is Divyadarshan Purohit from Gurudev Object Vadodara India. नमस्कार मित्रों।